हेलो स्टूदेंट्स हम स्टांडर्ड एट सोशिल साइंस में फर्च शेप्टर देख रहे थे काया यहां तो में हम एक्पेंशन ऐप देखे गें तो अप्र रेश्टीह की पाद वर्न हैस्टिंग पर इंडिया के गवनर जैरल विदे थे गवर्न वार ग्रीट वीच्ज नेपल एजब्सक्राव और वैस्टिंग नवा जो इन्हों ने बंगल के साथ युद्ध गिया और चो उन्हों नेपाल के साथ उन्हों ने यूत किया और जो नेपाल के गुर्खा लोग नोग होते उनको अपने आर्मी में जोइन कर लिया हेस्टिंग फाउंड बेटल विद पिंडारास एंड टुक कंट्रोल अवर दें तो हेस्टिंग ने पिंडाराओ के साथ भी लड़ाई की और उनको भी अपना अंडर कंट्रोल कर लिया पिंडाराई यानि की उस समय की एक आदिवासी प्रजाथी जो काफी कूर और घात की प कंपनी वस एस्टाबलिश ओर थीसरे मराठाय यूत्रिक के साथ ही जो कंपनी की सुप्रीमेशी थी वो एस्टाबलिश हो गई यानि पूरे इंडिया में इस्ट इंडिया कंपनी हो सुप्रीम हो गई तो पहले के जितने इंग्लीश गवर्नर जनरल से उनकी कंपेरिजन में ये जो नया गवर्नर जनरल साथ विलियम बैंटिक वो काफी लिबरल गवर्नर जनरल माना जाता था तो बैंटिक ये मानते थे कि जो पहले के गवर्नर जनरल थे उन्होंने जो इंपिरियालिस पॉलिशी अपने देश की परजा के उपर डाल दी थी तो वो मानते थे कि ऐसी पॉलिशीयों से यूनिटी वो नहीं कर पाएगे मिन सभी स्टेटों के जो राजा थे उनको वो एक नहीं कर पाएगे तो इसलिए वो कोई भी काम करते उसमें काफी लिबरल रहते तो उसके बाद देल हाउसी एज गवर्नर जनरल इंडिया में आये जिनका समय था 1848 याने 1848 तो वो एक fierce imperialist थे उन्होंने कई सारी policies एडप्ट के थी उसमें से एक policy थी अने ग्रेशन्स policy और जिसकी वज़े से क्या था कि इस policy की मदद से जो बिटिश एमपायर था उसका जो expansion वो पूरे इंडिया में हो गया Besides being imperialist, Dale House was also reformist तो एक imperialist याने के एक सासन करता होने के साथ साथ जो Dale House था वो reformist याने के समा सुधारग भी था The first railway line in India between Mumbai खाने जो 1853 में चली थी वो Dale House के ही समय में चली थी उसके प्रायर से इंडिया में railway शुरू हुई थी असा हम कह सकते wireless system between India and England तो इंडिया और England के बीच में जो wireless system हुई थी वो भी Dale House के समय में ही हुई थी and Establishment of Public Work Department यानी कैते नाम PWD वो भी इसी के समय में Establishment इसके हुई थी English Education etc English Education उसने कंपल सरी कर दिया था उस समय में कि ज्यादा से ज्यादा है English Education इंडिया में आये और ज्यादा से ज्यादा लोग English Education को ले और English बोलना और पढ़ना सिख्ये तो यह सभी जो समाज मिन्स रिफोर्म मर्थ समाज के सुधा रहते यह उसने किये थे All introduced during his tenure तो यह जितने भी जो रिफोर्म हुए थे वो सभी उसके समय में ही हुए थे ही पास लो टू ब्यांग चाइल्ड मेरेज और एड़ोकेट विड़ो मेरेज तो उसने बाल विवा को बंद करवा दिया उसके उपर मिन्स ब्यान लगवा दिया और उसने विजवाओ का पुनर विवाब करने के लिए भी उसकी हिमायत की कि उसने का कि नहीं विजवाओ तो क्या उसका पुनर विवाब कर सकते उसे उसके बाद देखते हैं विए 100 years from the battle of Plassey in 1757 British rule and the empire both expanded but the process they had to face the satisfaction of the Indian state and this was manifested in the form of struggle for independence in 1857 तो हंड्रेट प्लासी की लड़ाई के सौसल बाद सौसल बाद British rule पूरे इंडिया में अच्छी तरह से फैल गया पर उनकी जो पॉलिसी या थी उनके जो नजरिया था इंडियन लोगों को देखने का वो काफी क्रोड था जिससे लोगों में लिसाटिस्पेक्शन फ्याला और इसका नतिजा क्या हुआ कि 1857 में इंडिपेंडेस स्ट्रगल शुरू हो गई उसके बाद economic impact of the company तो when we evaluate the hundred year of company rule in India तो जब हम company के 100 सालों के rule को देखेगे उसके उपन नजर दोड़ाएगे तो we realize that हमें ये realize होगा कि India which had an inevitable position in the world in the previous century तो भारत जो अगले सद्यों में जो उसकी position थी कि उसे एक inevitable position थी हमारे देश की कि उसे सोने की चिडिया कहा जाता था वो become merrily a country that produce raw material for England and a prospective market for good producer in factories तो उसमें merrily raw material उत्पाद होता था और जो भी उत्पाद होता था वो सभी England की factory में पहुँच जाता था बंगार exported cotton cloth, rose silk, sugar, jute, muslin but after the dual power policy the glitter of economic prosperity of बंगार फेड़े तो इसके साथ साथ देखे दहम उस समय में बंगार जो है वो cotton cloth, rose silk, sugar, jute, muslin ये सभी export किया करता था पर जैसे dual power policy को अंगे जो ने लागो किया इसकी चमक भी बंगार की जो व्यापार था वो भी दिरे-दिरे कम होने लगा the dual power policies यानि की द्री मुखी शाषन पत्तती वार्ज इंट्रोड्यूस फॉर्ड फर्स्टाइम इन बंगार बैर बाइद पावर ऑप कलेक्टिंग रेवन्यू वाज विद ब्रिटिश तो ये जो पॉलिसी ए डिवल पावर पॉलिसी वो सबसे पहले बंगल में इंट्रोड्यूस लगा की गई थी यानि कि बंगल में ही लगाई गई थी और इसमें ये था कि रेवन्यू कलेक्ट करने का अधिकार ब्रिटिश एमपार के पास में था विदिन था रिस्पोंसिबिलिटी ऑप पिपल्स वेलफर वाज विद था नवाब की जो लोगों के वेलफर के रिस्पोंसिबिलिटी थी वो नवाब के आज में होने के बावजूत भी The British got the power without any responsibility and the Nawab had the responsibility without any power तो जो पावर था हो पूरा British East India Company के आद में था Nawab तो अनली नाम से था है यानि कि वहाँ जो थोन हुआ करता था था Nawab का वो नवाब के पास ही रता था पर असली जो राज था हो British हुकुमती किया कर देती उस समय में This was known as subsidiary alliance system which ruined Bengal economically तो इसे गयादे subsidiary alliance system जिसने बंगाल को पूरी तर से economically खतम कर दिया था The unfair revenue collections policy by the company made the Indian prison debt तो जो unfair revenue collection था ये कंपनी का वो जितने भी हमारे फार्मर थे उसे ज्यादा मींस और डेप तर मींस दबाते गये हुने ज्यादा से ज्यादा बहले से हमारे जो फार्मर थे वो दबे हुए थे कर्ज के बोज के तले और ये जो पोलिशिया लगाई British है रोने उसकी वज़े से और भी दब गये इंडिया की जो जो खोड़ इंडिया की उसके उपर कई सारे ऐसे अन्फे टैक्सी स्लगाद इंडिन इंडिस्री था इंडिस्री थी उसकी जो प्रस्परेटी थी ओ दिरे दिरे खातम हो गई and because of which the completely collapsed और इसके वज़े से अमाल जो इंडिस्री थी ओ दिरे दिरे completely गई दिरे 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 खातम हो गई the Indian artisans become poor and unemployed the company traders force the weavers of bengal to sign a contact to providing definite quantity of clothes in a short period if the weavers refuse he would be punished by the lace or jail हमारे जो इंडियार artisans थे वो दिरे दिरे और गरीब हो गए और unemployed भी होते गए जो company के trader थे वो उन्हें यानिक वीवस को force करते बंगाल के वीवस को की बैई contract sign करो और जो भी उन्हें जितनी भी quantity में जितना माल चाहिए वो उन्हें उनके तैक कि यह समय के अंदर अंदर उन्हें मिल जाने चाहिए अगर ऐसा करने में वीवर्स ना कहते तो या तो उन्हें पनिश किया जाता या फिर उन्हें जेल में डाल दिया जाता है यानि कि जो गवर्मेंट जो अंगरे सरकार कहते थी वह हमारे कारीगरों को करना चाहिए जितना भी टाइं की देती के अंदर उन्हें जितना काम किये, या में हमारे अटिसन को वह सबी उन्हें पूरा करके देने का होत ओं अगर नहीं जेल में डाल दिया जाता था या फिर कोई दूसरी शागी जाती थी Before the arrival of company the Indian village were self-reliant and prosperous but under the company rule they become dependent and poor तो जब company हमारे इंडिया में नहीं आई थी इस इंडिया company तब हमारे जो villagers थे वो self-reliant हुआ करते थे और प्रोस्पर याने की सम्रीद भी हुआ करते थे पर जब company इंडिया में आई वो उस पूस ने रूल करना शुरू किया तब हमारे जो पूर लोग थे हमारे फार्मर थे वो दिरे दिरे पूर होते गए और दूसरों के उपर dependent होते गए During the rule of East India Company the first railway line between Mumbai and Thane and steamer service between India and England was start and developed a port in Mumbai, Madras and Calcutta also took place तो इस East India Company के समय में हमारे इंडिया में सबसे पहले Mumbai और थाने के बीच में railway शुरू हुई थी और स्टीमर सर्विस भी East India Company के समय में ही हुई थी और कई सारे ऐसे बड़े बड़े पॉर्ट इसी कंपनी के समय में established हुआ थे और developed भी हुआ थे जैसे कि Mumbai, Madras, Calcutta यह जो बड़े बड़े पॉर्ट है वो East India Company के समय में ही शुरू हुआ थे British East India Company के जो रूल के समय सुर्शयल इंपेक्ट क्या हुई थी यह हम देखे गया भी तो डूरिंग देडिविटिस अध्मिस्टेशन थे श्पीट ओफ्रीट ऑफ फ्रीड़ेम ऑफ स्पीच एन थोड़ डेवलेप्मेंट अप नूस्पेपर तो British administration याने British association वयवस्ता के द्वारान ही newspaper की development की वज़े से लोगो में freedom of speech और अपने thought express करने की जो आजादी थी वो लोगो को मेली थी In the Indian society, certain wrong social customs, rights and rituals were prevalent during this time like sati system, female infecicides, child marriage, etc. तो इसी कंपनी के रूल के द्वारार इसी समय में हमारे Indian समाज में कहीं सारे ऐसे सामाजिक कूरीतिया, कूरीवाज ये फ्याले हुए थे जैसे की sati system, female infecciide, दूरपीती तरथा child marriage system ये सबी कूरीतिया, कूरीवाज हमारे Indian समाज में फ्याले हुए थे राजा राम मोहन रोय, दूर्गा राम मेहता, बहराम जी मलबारी, etc. वे दर स्टोर्वर्ड वूर्स रोल वार्ज इंस्रूमेंटल इन गेटिंग दर लोग पार्स विद्ध, हेल्प अब दी प्रेटिश तो उस समय के जो समाज सुधारग थे, जैसे की राजा राम मोहन रोय, दूर्गा राम मेहता, बहराम जी मलबारी, जैसे महां समाज सुधारों के प्रयासों से ही इन सभी कूर इवाजोब को दूर करने के लिए लोग पार्स किया गया बिल्टिश गवर्लमेंट की हेल्प की वज़े से एस अद्मिस्टरेटिव फ्रेमवर्ग इन इंडिया वर्स इंग्लिश इंग्लिश सब्सक्राइब लोग इंग्लिश को जानते थे, उनकी मांग, उनकी दिमांड ज्यादा थी इंग्लिश एजुकेशन बिगें टू बी इंपार्टेट इन इंडिया दू तो लॉर्ड मेकलोई के समय में हम ऐसा कह सकते ही कि इंग्लिश एजुकेशन है वो महत्वपूर्ण पार्ट बन गया था हमारी स्टेडी का अगर हमें अच्छी जॉब करनी है अच्छी जगा प इंग्लिश का एक पूरा वर्ग इंग्लिश का एक पूरा वर्ग डेवलप हुआ था इंग्लिश एजुकेशन की वज़े से और विक्त प्यासे जोग टाइम जैसे जैसे समय विक्ता गया इस ग्रूप में डिमांड पोर सोचल रिफोर्म्स तो यही ग्रूप समार सुधारक के लिए इनकी डिमांड बटने लगी एंड गेव मोमेंटम टू प्रोसेस ओ रिफो और इनी सभी रिफोर्म्स को मोमेंटम इनी सभी रिफोर्म्स को बनाय रखने के लिए इनकी मांग और ज्यादा बढ़ने लगी अभी कन्क्लूजन देखेगे कि तरस द इस्ट इंडिया कंपनी केम टू इंडिया बी एलर्ग बाय प्रोस्परिटी एंड एड ट्रेड ऊपरचिनेटी तो इस तरह से हम कह सकते है कि इस्ट इंडिया कंपनी जो इंडिया में व्यापार करने के लिए और सब्रिद्ध होने के लिए आई थी दे कंपनी रोल इन इंडिया प्रोड्यूस शर्टेन गोड एंड रिजल्ट इन पॉलिटिकल एकोनोमिक और सोचल एंड कल्चल खिल्ट तो वह एक व्यापार कंदे हमारे इंडिया में आई थी और दीरे दीरे वह कब इंडिया के उपर रूल करने लगी यह हम देख सकते है तो उनके रूल के समय हमारे इंडियान पॉलिटिकल, एकोनोमिक, सोचल और कल्चल फिल्ट में कई सारह से अच्छे और बुरे रिजल्ट आये थी तो वह कंपनी जो जितने भी रिफर्म करती वह सभी इंगलेंड को प्रस्पर बनाने के लिए होते थी जो भी पॉलिटिया वह एडप्ट करती हो सभी इंगलेंड की हक में होती थी और यह नहीं हुआ कि डायरेक्ली या इंडायरेक्ली कहीं ना कहीं से वह हमारे इंडिया के लिए भी बेनेफिशियल हो ही जाती थी तो ऐसा कह सकते हैं कि अंग्रेजों के आने के बार हमें कहीं सारे ऐसे फायदे भी हुए कहीं सारे ऐसे नुक्सान भी हुए ओके फ्रेंट तो यहां आपका फर्स चेक्टर पूरा होता है आपको इसके एक्सरसाइस नोट बुक में लिख के मुझे सेंड करनी है अवड़ चाह सेंड कर दो कर दो कर दो मारी हुए